के लिए। तो यहाँ से यहाँ पहले आपको एक निशान लगाना पड़ेगा। अब यहाँ से ये समझ लीजिए आपका चालीस के ऊपर मार्क लग गया, ठीक है। और ये समझ लीजिए जो मोहरी का दबाव होता है वो दबाव जो है ना वो तीन इंची हो गया, ठीक है। ये दबाव तीन इंची हो गया। अब इसमें आपको सेंटर लाना है, पैंट का कटिंग करने का सेंटर। तो आपको क्या करना है, इस जैसे इसका चौबीस है, ठीक है, तो बारह दूना चौबीस हुआ। तो हमने क्या करना है, सेंटर छः इंची के ऊपर रखते हैं। तो अब इसमें हमने छः इंची को नहीं रखना है क्योंकि ये पेपर के ऊपर कटिंग करा, तो इसमें हमने अंदाज से एक यहाँ से सेंटर बनाएंगे इसका, ठीक है। आज समझेंगे छः इंची के ऊपर हमने इसका निशान लगाया। समझिए यहाँ से ये जो किनारी है, ये किनारी हो गया, यहाँ से आपको छः इंची के ऊपर निशान लगाया, छः इंची के ऊपर सेंटर आ गया, ठीक है। अब रह गया ये बात। अब आपको चालीस है लंबाई हो गया, चालीस लंबाई हो गया। अब इन साइड जो है ना इसका कितना रखेंगे, इन साइड इसका छब्बीस इंची है, राउंड जो है छब्बीस इंची राउंड है, चौबीस इंची राउंड है। तो हमको वैसे नहीं करना है, हमको क्या करना है, इन साइड का इसका तीस इंची है, तो यहाँ से यहाँ से हमने तीस इंची रखना होता है और हाफ इंची दबाव। तो यहाँ से हमने इतना इंची पे यानी लगभग दो इंची नीचे करके एक निशान लगा देंगे। ये मैं आपको अंदाज के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। ये मार्कर जो है ना ये हो गया। अब उसके बाद में आपको घुटने का निशान जो है ना, देखिए घुटने का निशान क्या होता है, से ये इसका जो है ना यहाँ से और यहाँ तक ये सेंटर बनाते हैं, ठीक है। समझिए ये आपको साढ़े चार इंची है तो सवा दो इंची यहाँ हो गया, ठीक है। अगर आपको यहाँ से यहाँ तीस इंची है तो ये पंद्रह का सेंटर हो गया, प्लस डेढ़ इंची ऊपर यहाँ पे निशान लगाएंगे, ठीक है। तो इसको भी हमने निशान लगा देना है। ये घुटने का मैं निशान बता रहा हूँ आपको, ये घुटने का निशान हो गया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जैसे आपको सबसे फर्स्ट में आपको कमर का मार्क लगाना होता है, ठीक है। तो कमर का निशान को आपको लगाना है, तो पहले आपको यहाँ से सेंटर करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सेंटर कैसे लेके आएंगे, क्योंकि आपका आगे जा रहा पीछे जा रहा है, कमर का सेंटर आप पहले लगा देंगे तो इसमें क्या होगा, आपको नुकसान ही होगा। पहले आप थाई का निशान लगाएं, ठीक है। जैसा भी पॉइंट है, छोटा हो बड़ा हो, जीन्स हो या नॉर्मल पॉइंट हो या अम्ब्रेला पॉइंट हो, जो भी हो, पहले थाई का निशान लगाते हैं। थाई का निशान लगाने से क्या होता है, आपको कमर का सेंटर होगा। लास्टिक वाला क्यों ना हो, पायजामा क्यों ना हो, पहले आपको यहाँ से थाई का निशान ही लगाना पड़ता है, ठीक है। तो जैसे इसका चौबीस था तो यहाँ से यहाँ से छः इंची हुआ, यहाँ से छः इंची हुआ, ठीक है। तो हमने क्या करना है, यहाँ से छः इंची के ऊपर निशान लगा देना है, ठीक है। यहाँ से उसके बाद में हमने क्या करना है, इधर भी हमने जितना आगे की तरफ निशान लगाए उतना ही आपको पीछे की तरफ एक निशान लगा देना है, ठीक है, ताकि दोनों एक जैसा शेप आए। अब इसमें क्या करना है, इस तरीके से सीधा निशान लगा देना है। अब यहाँ से आपको लगभग जैसे इसका निकालिएगा, इसका अगर निकालिएगा जैसे बत्तीस कमर हो गया, बत्तीस कमर अगर अगर थाई जो है ना चौबीस हो गया, तो यहाँ से यहाँ, ठीक है, डेढ़ इंची निकालिएगा, ठीक है, वन एंड हाफ, ये वन हो गया, वन एंड हाफ इंची। अब इसको आपको अच्छा से गुलाई कर देना है, ठीक है। ये गुलाई हो गया, ये हल्का गुलाई होता है, पूरा राउंड नहीं निकालना पड़ता है। पूरा राउंड निकालेंगे तो यहाँ पे गड्ढा हो जाएगा, तो वो आपको सही बैठने नहीं देता है, ठीक है, इसलिए हल्का राउंड करते हैं इसको। ये हो गया। अब यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से हाफ इंची जितना क्रॉस निशान लगा देना है, क्रॉस निशान लग गया, ठीक है। अब यहाँ से हाफ इंची ये डाउन किए हैं, अब ये ऊपर से भी हाफ इंची डाउन करना है तो वो बाद में करेंगे, पहले आप यहाँ से आपको कमर का निशान लगाना है, ठीक है। जैसे इसका बत्तीस कमर है तो ये आगे नापेंगे कितना है, उसके बाद में पीछे नाप करके यहाँ से ये हो गया। उसके बाद में अब जैसे आपका मोहरी सोलह है तो यहाँ से समझ लीजिए सेंटर से चार इंची आगे रखेंगे और चार इंची पीछे रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से ये समझिए चार इंची मैं आगे रख रहा हूँ, चार इंची पीछे रख रहा हूँ, ठीक है, ये हो गया। अब इसके हिसाब से ये अठारह इंची है तो ये नौ दूना अठारह इंची हुआ, यहाँ से साढ़े चार और यहाँ से साढ़े चार, नौ इंची हुआ, यानी अठारह इंची चाहिए। ये आपका सोलह इंची हो गया, ये अठारह इंची हो गया, ये चौबीस इंची हो गया, ठीक है। अब आपको ये वाला स्केल से इस तरह पहले आपको ये यहाँ से पूरा सीधा निशान लगाना है, ठीक है। ये सीधा निशान हो गया। उसके बाद में हल्का क्रॉस करके ये वाला निशान लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद में इसको भी हमने यहाँ से हमने इसको सीधा लगाना है और हल्का क्रॉस करना है। उसके बाद में ये निशान यहाँ से ये हल्का राउंड होता है। मैं आपको पेपर के ऊपर बता रहा हूँ इसलिए ऐसा हो रहा है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ से ऐसे राउंड करके, ठीक है, पूरा सेफ होना चाहिए इस तरीके से। ये हो गया। और उसके बाद में अब यहाँ से आपको हाफ इंची डाउन करना है, तो यहाँ से हाफ इंची डाउन करेंगे इस तरीके से। यहाँ से लेकर के यहाँ तक हाफ इंची डाउन किया। इससे क्या होता है, यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे आपका रिंकल नहीं आने देता है। और फिर यहाँ से भी ये डाउन करने का क्या हो जाता है, आपको जो सामना जो है ना, ये जिप लगा रहे हैं pant का, तो ये आपको बहुत ही आसान तरीके से जिप लगाने देता है, क्योंकि कपड़ा आपका फूलता नहीं है और ये जो है ना बहुत ही आपको आसानी तरीके से लगता है। इसलिए आप हर एक पॉइंट में जो है ना हाफ इंची डाउन करें और ये ऊपर से नीचे जो है क्वार्टर इंची हर एक पॉइंट में डाउन करें, ठीक है। अगर मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को दबा दे ताकि कोई भी video अपडेट करूँ तो नोटिफिकेशन मिले और आप सबसे पहले देखें। तो मैं हूँ आप सबका असलम भाई, तो आप सब प्लीज़ मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। अगर आपको ऐसा ही कटिंग पेपर के ऊपर कटिंग करना कराना है तो आप अपना मेज़रमेंट भेजिए, मैं आपको इसी तरह समझा करके भेजूँगा। अगर इसमें आपको कोई ऐसा समस्या हो रहा है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं ताकि मैं नेक्स्ट video में जो है ना मैं अपना उस चीज़ का ख्याल रखूं। तो आप सब ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करें। उसके बाद में क्या करना है, कोई भी साइज हो, जैसे बत्तीस, चौंतीस, अड़तीस, तो यहाँ से डेढ़ इंची तक निशान लगाते हैं, ठीक है। डेढ़ इंची तक, one and half, one and half इंची, ठीक है। मैं लिख करके बता दे रहा हूँ ताकि आप, क्योंकि मैं पेपर के ऊपर कटिंग कर रहा हूँ, आप कपड़े के ऊपर कटिंग करेंगे तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान में होना चाहिए। उसके बाद में यहाँ से सात इंची तक निशान होना चाहिए, यहाँ से यहाँ सात इंची तक। देखिए यहाँ पे मेरा शेप जो है ना, ये गुलाई हल्का निकलता है, क्योंकि इंसान का हिप जो है ना ये इसी तरह होता है, इसलिए इसको भी अपने ध्यान में रख करके और फिर कटिंग करना है। ये नहीं से आप यहाँ पर भी सीधा निशान लगा दिए। मैं पेपर में भी कटिंग कर रहा हूँ तो आपको पूरा इसे गुलाई जी जहाँ पे जिस तरह है उस तरह मैं दिखा रहा हूँ, ताकि ऐसा ना आप बोले यहाँ से आप सीधा निशान लगा दिए तो क्या मार्क में भी सीधा लग, निशान लगाना है। अगर स्केल आप देखेंगे तो यहाँ पे राउंड जो स्केल होता है उसको यहाँ से यहाँ तक निशान लगाना है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ पूरा सीधा निशान लगाना है, ठीक है। तो इस चीज़ का भी आपने ध्यान में रखना होगा, उसके बाद में कटिंग करना होगा। ये नहीं से आप जिस तरह मैं बता रहा हूँ उसी तरह कटिंग कर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये छः इंची यहाँ से हो गया और ये ऊपर से साढ़े तीस के ऊपर है तो मैं यहाँ पे लगा दे रहा हूँ, यानी तीस इंची था, ये क्वार्टर नीचे नीचे सिलाई जाएगा तो मेरा पूरा तीस इंची तैयार हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में अठारह इंची हो गया, तो ये नौ इंची के ऊपर मैं निशान लगाया था तो इसको मैं नौ इंची पे लगा दे रहा हूँ, ठीक है। और ये चार इंची के ऊपर लगाया हुआ था तो मैं चार इंची के ऊपर इसको मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो इस चीज़ से आप मुझे बताएं आप लोगों को ये समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, ताकि मैं अब दूसरा हिसाब मैं बताऊंगा आपको। तो इसका मैं बैक कटिंग करने का तरीका बता दे रहा हूँ थोड़ा सा। तो यहाँ से आपने क्या करना है, जो ये मार्क है ना, यहाँ से लगभग हाफ इंच नीचे ये निशान लगाते हैं और इसको सेम टू सेम मार्क के ऊपर निशान लगाते हैं और इसको भी। अब आपने क्या करना है, यहाँ से वन एंड हाफ इंची पे निशान लगा देना है, वो यहाँ पर भी वन एंड हाफ इंची का निशान लगा देना है। और यहाँ पे जो है ना टू एंड हाफ़ इंच का निशान लगा देना है, ठीक है। ये जो है ना नॉर्मल साइज़ में इतना ही बढ़ता है, ठीक है। आप मास्टर हैं तो आप खुद ही मार्क करके देख ले, क्योंकि ज़्यादा करके लोग क्या करते हैं, पहले यहाँ से नापते हैं सामना कितना है, इधर सिलाई जाएगा और इधर सिलाई जाएगा, उसके बाद में फिर इंची टेप आगे ले जाके यहाँ से नापते हैं, ठीक है। तो आप अगर डेली कटिंग कर रहे हैं, आप या प्रोफेशनल मास्टर है या आप ज़्यादा कटिंग कर रहे हैं, तो आप ऐसे अंदाज़ करके देखें, आपको साढ़े दो इंची आएगा, तीन इंची आएगा, और प्लेट वाला में सेम टू सेम आता है, हाफ इंची आगे पीछे जाता है। तो इस हिसाब से मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में आपको ये फिर ये निशान जो है ना पूरा ये सीधा लेना है, ठीक है, और यहाँ से ये हल्का गुलाई कर देना है। अब यहाँ से आप बैक कटिंग करेंगे, ठीक है, यहाँ से इस तरह। तो अगर आपको सेम टू सेम इसी तरह आपको pant cutting measurement paper के ऊपर लेना है, से मैं जैसे आपको 20 इंची मोहरी रखना है, 24 इंची घुटना रखना है, 30 इंची थाई है, 28 इंची थाई है, आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे अपना मेज़रमेंट भेजें, मैं आपको सेम टू सेम इसी तरह आपको पेपर के ऊपर मैं कटिंग करके बताऊंगा। तो आप सब ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करें और मेरा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके बताएं आप लोगों को मेरा ये formula कैसा लग रहा है, ताकि मैं और भी आगे इसी तरह बनाऊंगा। तो आप सब मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और जितने भी प्यारे पुराने दोस्त हैं, नए दोस्त हैं, आप सबसे रिक्वेस्ट है आप सब मेरा चैनल को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई भी वीडियो अपडेट करूँ तो नोटिफिकेशन मिले और आप सबसे पहले देखें। तो मैं उम्मीद करूँगा आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए रखते हैं, ओके बाय।